हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार maths masti में। मैं हूं आलोक सिंह आतिश और आज के इस सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जब पृथ्वी से हम लोग आकाश को देखते हैं तो वो नीला दिखाई पड़ता है और चाँद से जब आकाश को देखते हैं तो वो काला दिखाई पड़ता है। ऐसा क्यों होता है? तो आइए देखते हैं हम लोग इस सेशन में और देखते हैं इस पॉइंट को कि इसमें ऐसा क्या है जो आपको दोनों में डिफरेंसेस, दोनों में भिन्नताएं नज़र आती है जब आप पृथ्वी से आकाश को देखते हो तब और जब आप चंद्रमा से आकाश को देखते हो तब। दोस्तों, जब हम लोग कहते हैं कि पृथ्वी से आकाश को देखते हैं तो हमको नीला दिखाई पड़ता, पृथ्वी से आकाश आपको कैसा दिखता है? नीला दिखाई पड़ता है। और चंद्रमा से आप जब देखेंगे तब ये आपको कैसा दिखाई पड़ेगा? ये आपको काला दिखाई पड़ेगा। आप इन दोनों के कलर में डिफरेंसेस देख रहे हैं। आपको पता है कि पृथ्वी से आकाश नीला इसीलिए दिखता है क्योंकि आपके पूरे वायुमंडल में, वायुमंडल तो आप समझ रहे होंगे, जहां आपका बहुत अलग-अलग तरह के वायु अवेलेबल होता है। वायु मतलब गैस, आप वायु को इन द सेंस गैस भी ले सकते हैं। हीलियम, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये सारे गैस आपके वायुमंडल में प्रेजेंट है। तो आपका क्या होता है कि जो ये कलर दिख रहा है नीला कलर, आप क्या कहते हैं कि आपके वायुमंडल में नीला कलर का जो प्रकीर्णन होता है, नीला कलर का जो प्रकीर्णन होता है, इसके चलते हम इसको क्या कहते हैं कि पृथ्वी से आकाश को देखने के बाद आपको नीला नजर आता है। अब इसको सिंपल वे में कहते हैं कि ये प्रकाश के प्रकीर्णन की घटना है जहां पे नीले कलर का प्रकीर्णन सबसे ज्यादा हो रहा है, इसीलिए पृथ्वी से आकाश आपका कैसा दिख रहा है, नीला दिख रहा है। प्रकीर्णन की घटना का मतलब ये होता है, प्रकाश की प्रकीर्णन का मतलब ये हुआ कि धूल के कणों के द्वारा या धूल कण द्वारा प्रकाश के किरणों को अवशोषित करके उसे चारों दिशाओं में फैला देना, इसको हम लोग प्रकीर्णन कहते हैं। अब दूसरा पॉइंट में यहाँ पे है कि चंद्रमा से आपका आकाश काला दिखाई पड़ता है। आप यहाँ पे ध्यान देंगे कि पृथ्वी से ऊपर तो वायुमंडल है, लेकिन आपके चंद्रमा पे वायुमंडल नहीं है। आपके चंद्रमा पे <clears throat> एटमॉस्फेयर नहीं है, वायुमंडल नहीं है। वायुमंडल नहीं होगा तो वहाँ पे धूल, कण, गैस ये सारे चीज़ नहीं होंगे और वहाँ पे किसी भी कलर का प्रकीर्णन नहीं होगा। आपको कैसा दिखेगा आकाश? काला दिखेगा, क्योंकि इसका कोई आकाश का अपना कोई रंग नहीं होता है। अब दूसरा सबसे भी कि वायुमंडल क्यों नहीं है, चंद्रमा पे वायुमंडल क्यों नहीं है, इसका रीज़न क्या है? तो चंद्रमा पे वायुमंडल इसलिए नहीं है क्योंकि वहाँ पे किसी भी वस्तु का जो पलायन वेग होता है, Escape velocity होता है, वो पलायन वेग बहुत कम होता है। Escape velocity क्या होता है? बहुत कम होता है, जिसके चलते चंद्रमा पे मंडल नहीं होता और इसके चलते आपको चंद्रमा से आप जब आकाश को देखते हैं तो कैसा नजर आता है? काला नजर आता है। आप बोलोगे सर कि यहाँ तक की तो सारी चीज़ें समझ में आ गई, लेकिन यहाँ पे आपने पलायन वेग लिखा, ये क्या होता है? दोस्तों इस टॉपिक को समझने के लिए ये पलायन वेग समझना बहुत ज़रूरी है। तो चलते हैं हम लोग पलायन वेग की तरफ, और इससे याद रखेंगे आपके एग्जाम में बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और वो क्वेश्चन थोड़े से उलझन वाले होते हैं, तब तक उलझन वाला होता है जब तक आपके समझ से परे होता। अगर आप एक बार इस टॉपिक को अच्छे से कर लेते हैं फिर आपका कोई भी क्वेश्चन गलत होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं हम लोग इस पलायन वेग को और देखते हैं कि ये पलायन वेग Escape velocity क्या होता है। पलायन वेग Escape velocity क्या होता है। दोस्तों जब आप पलायन वेग की बात करते हो तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि आपको जनरली दो वर्ड देखने को मिल रहा होगा। पहला वर्ड क्या है आपका? पलायन, और दूसरा वर्ड क्या है आपका? वेग। तो वेग तो आप सब भली भांति समझते होंगे क्योंकि फिजिक्स का वो एक बेसिक सा पॉइंट है, या आप नहीं भी समझते हैं तो समझ लीजिए कि किसी भी दो पॉइंट के बीच की जो एक निश्चित दूरी होती है, कोई भी दो बिंदु के बीच में एक निश्चित दिशा में तय की गई जो दूरी होती है, और उस दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, जब समय के साथ रेशियो मिलाते हैं तब उसी को हम लोग वेग कहते हैं। तो पहला चीज कि हम वेग को इस तरह से डिफाइन करते हैं कि दो, इस दोनों के बीच की जो दूरी है इसको हमने क्या कहा, विस्थापन कहते हैं, क्योंकि निश्चित दिशा की जब हम बात कर रहे हैं तो वहां पे विस्थापन होगा, डिस्प्लेसमेंट होगा, और विस्थापन में परिवर्तन की दर को वेग कहते हैं। तो ये तो नॉर्मल सा बात है। अब यहाँ पे बात आता है कि ये पलायन क्या होता है, इसका मतलब होता है Escape. इसका मतलब क्या होता है? Escape. अब आप लोग एक नॉर्मल सा वर्ड सुनते होंगे कि आपके दो पड़ोसी आपस में झगड़ा कर लिए, और झगड़ा करने के बाद क्या हुआ कि एक, एक को बहुत ज़्यादा मारपीट लगा और वो वहाँ से छोड़ करके चले गए। अब उस जगह पे वो दोबारा नहीं आएंगे। मतलब पलायन का मतलब होता है एक जगह से दूसरे जगह चले जाना, फिर रिटर्न नहीं आना। आप बोलेंगे कि सर ये फिजिक्स में कैसे होता है? जब आप इसको फिजिक्स में समझने की बात करते हैं तो सिंपल उससे पहले एक एग्जाम्पल आपको समझना होगा। जैसे कि आप मान लो कि जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं उस समय आप अपने दोनों हाथ को बहुत मजबूती धागा से, या आप सपोज करो कि आप खेल रहे हो, आपके हाथ को बांध दिया गया है, आप चाहते हो कि ये दोनों हाथ मेरा खुल जाए, बेशक आप इस पे क्या करोगे, प्रयास करोगे इस तरह से, मतलब हटाओगे इसको तोड़ने के लिए। जब आप हटाओगे तो हो सकता है कि एक बार में ना टूटे। रीज़न, क्योंकि आपने जो आपका हाथ बंधा हुआ है उस पर जो बंधन बल लगा हुआ है उससे आप कम बल लगाया। आप जब जोर से झटका मारते हो आपका हाथ टू-, वो जो धागा होता है या जो रस्सी होती है वो खुल जाती है। आप कहते हो मेरा हाथ खुल गया, मतलब क्या हुआ कि आपने बंधन बल से ज़्यादा बल लगाया।
तो जाकर के वो क्या हो गया आपका, खुल गया वो बंधन। जब वो खुल गया, मतलब आप सिंपल समझ रहे हैं कि ये चीज़ मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। मैं ये चीज़ आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि बंधन बल से ज़्यादा लगाने के बाद वो बल आपका टूट गया। ठीक उसी तरह जहाँ पे हम लोग अभी रह रहे हैं, जिस ब्रह्मांड में हम लोग रह रहे हैं, तो हम क्या कहते हैं कि हम सब पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के अधीन हैं। किसके अधीन है? पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के अधीन है। अब ये गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, तो नॉर्मल सा याद रखेंगे कि पृथ्वी जिस बल से किसी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है उसी बल को हम लोग क्या कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। तो आप जैसे कि आप किसी गेंद को कोई सरफेस से, मान लो कि आपका ये सरफेस है, इस सरफेस पे आप कोई गेंद को यहाँ पे फेंकते हो, जब आप इस बॉल को यहाँ पे फेंकते हो तो ये बॉल यहाँ तक गया तो ये कुछ ना कुछ डिस्टेंस कवर किया, और डिस्टेंस कवर करने के बाद ये क्या होता है, दूरी कवर करने के बाद कुछ देर के बाद ये बॉल फिर से आपके सतह पे चला आता है। आप ऐसा क्यों कहते हैं? आप इसीलिए कहते हैं कि ये जो सतह पे आया तो इस बॉल को खींचने के लिए एक बल लगा, और उस बल को आप क्या नाम देते हो, उस बल का नाम आप देते हो कि सर यहाँ पे गुरुत्व बल लगा। कौन सा बल लगा? गुरुत्व बल। और आप इस गुरुत्व बल को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? जी से, छोटा वाला जी से याद रखेंगे। और इसका वैल्यू कितना होता है? 9.8 न्यूटन। कितना होता है? 9.8 न्यूटन। जनरली अधिकांश घटनाएँ में आपको जब किसी चीज को ऊपर फेंकते हैं तो वो नीचे गिर जाती है। रीजन क्या है कि पृथ्वी उसको 9.8 न्यूटन बल से अपनी ओर खींच रहा है। अब मैं क्या करूं कि इस बल को हमको तोड़ना है। हम चाहते हैं कि हम पृथ्वी पे रिटर्न नहीं आए। आप देख रहे हैं कि यहां तक अगर गुरुत्वाकर्षण बल है आपका, और मेरा मानना है कि मेरा मन कर रहा है कि ये, ये बॉल मेरे नीचे नहीं आए, तो हमको क्या करना होगा, इस गुरुत्वाकर्षण से ज्यादा बल लगाना होगा। इस पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल से ज्यादा बल लगाना होगा। जब इस पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल से ज्यादा बल लगाना होगा तो इससे थोड़ा सा ही ज्यादा लगाएंगे, तो मतलब हम इन द सेंस न्यूनतम तो कह सकते हैं कि गुरुत्वाकर्षण बल से ऊपर जाने के लिए थोड़ा और बल लगा दिए, थोड़ा क्या किए, और बल लगा दिए, मतलब न्यूनतम कम बल लगाए। अब इसका पलायन वेग से क्या लेना देना है, ये चीज का, इस चीज का लेना देना ये है कि किसी वस्तु का वह न्यूनतम वेग, कोई भी वस्तु है, कोई किसी वस्तु का वह न्यूनतम वेग जिससे वह पृथ्वी के ग्रेविटी को, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण को छोड़ करके इससे बाहर चला जाए और फिर पृथ्वी पर रिटर्न नहीं आए, उस वेग को हम लोग क्या कहते हैं, पलायन वेग कहते हैं, Escape velocity कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि किसी भी वस्तु का वह न्यूनतम वेग, न्यूनतम जब भी आप Escape velocity पढ़ेंगे तो न्यूनतम आपका मेंटेन किया हुआ रहेगा। तो किसी भी वस्तु का वह न्यूनतम वेग जिसके चलते वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल को तोड़ करके अंतरिक्ष में चला जाए। इसी वेग को हम लोग पलायन वेग कहते हैं, Escape velocity कहते हैं। अब देखिए, मैं यहाँ पे पृथ्वी एक कॉमन सी बात है इसलिए मैं बार-बार ले रहा हूँ। आपके मन में सवाल उठ सकता है कि क्या सिर्फ हम पृथ्वी से ही किसी वस्तु को ऊपर फेंक सकते हैं, चंद्रमा से नहीं फेंक सकते, या मरकरी से फेंक दें, बुध से फेंक दें, हम जुपिटर, हम बृहस्पति से फेंक दें, शुक्र ग्रह से फेंक दें, हम कहीं से भी फेंक सकते हैं जब फेंकना ही है। तो आप कहीं से भी फेंकेंगे तो क्या हर जगह पे पलायन वेग समान होगा, पृथ्वी के जैसा होगा? नहीं होगा। हर ग्रह की अपनी अपनी पलायन वेग होती है। और आपने बचपन से इस चीज़ को पढ़ रखा होगा कि पलायन वेग जो होता है पृथ्वी से 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड का होता है। लेकिन कैसे होता है, पलायन वेग को आप निकालेंगे कैसे? तो सबसे पहले जब आप पलायन वेग को समझ लेते हैं तो सिंपल पलायन वेग को एक चीज़ याद रखेंगे कि हम लोग वी ई से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? वी ई से। वी मतलब वेलोसिटी, किसके लिए भाई? तो वेग के लिए, और ई का मतलब हुआ Escape, तो ये किसके लिए? पलायन के लिए। अब v equal to होता है root under two G M बटा R, root under two G M बटा आर, ये आपका Escape velocity के लिए फॉर्मूला होता है। जहां पे आपको याद क्या रखना है कि जो आपका बड़ा वाला जी दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण नियतांक। क्या बोलते हैं? गुरुत्वाकर्षण नियतांक या कांस्टेंट बोलते हैं। इसका आपको एक और बात याद रखना है कि इस गुरुत्वाकर्षण नियतांक का वैल्यू कितना होता है, तो six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर आप कहेंगे। ठीक है, अब यहां पे m आपको दिख रहा है, ये m क्या है? तो ये m जो है आपका वो सतह का द्रव्यमान है, मतलब जिस सतह से आप वस्तु को फेंकना चाहते हैं उस सतह का। तो m आपका सतह का द्रव्यमान है। M क्या है? सतह का द्रव्यमान। और जो r दिख रहा है ये r आपका क्या है? ये r सतह की त्रिज्या है, सतह की त्रिज्या है। इस चीज को आपको यहां पे याद रखना इसके बारे में। तो आपसे अगर पूछा जाए कभी भी कि किसी सतह से किसी वस्तु का पलायन वेग के लिए फॉर्मूला क्या होगा, तो आप कहेंगे कि root under two G M बटा आर. ध्यान रखिए, सतह की जब आपने बात करा है यहां पे, तो सतह आपका क्या हो सकता है? ग्रह भी हो सकता है या फिर उपग्रह भी हो सकता है। आप अपने सुविधा अनुसार लेंगे या क्वेश्चन अपने सुविधा अनुसार आएगा। अब उस पर डिपेंड करता है कि वह ग्रह के बारे में पूछ रहा है या उपग्रह के बारे में पूछ रहा है। दोस्तों यहां पे एक चीज आपको कॉमन सा बात याद रखना है, वो कॉमन सा बात आपको क्या याद रखना है कि जब आपको पूछा जाए कि किसी सतह से पलायन वेग क्या होगा, किसी सतह से पलायन वेग या आपका किसी ग्रह से पलायन वेग क्या होगा, तो उसको निकालने के लिए आप root under two G M बटा आर का फॉर्मूला लगाएंगे, जहां पे आप इन सारे चीजों को पुट करेंगे आपका आंसर आ जाएगा।
आप अगर कहेंगे कि ग्रह से क्या होगा, ग्रह से भी आएगा, उपग्रह से भी आएगा। अब होता क्या है कि आपसे क्वेश्चन में पूछ देता है कि किसी वस्तु का पृथ्वी से पलायन वेग क्या होगा। ध्यान दीजिएगा, मैंने बोला किसी वस्तु का पृथ्वी से पलायन वेग क्या होगा, तो ध्यान रखेंगे कि किसी भी वस्तु का जो पृथ्वी से पलायन वेग होता है, पृथ्वी से पलायन वेग होता है, वो होता है आपका root under two G R. कितना होता है? Root under two G R. जहां पे ये छोटा वाला जो जी है ये आपका क्या कहलाता है? गुरुत्व बल कहलाता है। क्या कहलाता है? गुरुत्व बल। और आर जो है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? पृथ्वी की ये त्रिज्या है। किसकी त्रिज्या है? पृथ्वी की त्रिज्या है। तो सीधे सीधे अगर आपसे पृथ्वी की त्रिज-, पृथ्वी से पलायन वेग पूछे तो आप root under two G R लगा देंगे। आपके मन में आपका ये भी सवाल आना लाजमी है कि क्या पृथ्वी से पलायन वेग root under two G M बटा आर से नहीं आएगी? ऑब्वियसली दोनों से आएगी, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों ही फार्मूला से आपको हर जगह पे मिलेगा। मैंने पृथ्वी पे, आप पृथ्वी से पलायन वेग का फार्मूला इसलिए बता दिया कि आपके एग्जाम टाइम में आपका ये फार्मूला ना दे करके अगर ये फार्मूला दिया हुआ रहे और वहां पे पूछ दे कि निम्नलिखित में से पृथ्वी का पलायन वेग का फार्मूला कौन सा है, तो आप इसको देख करके घबरा ना जाओ, इसलिए मैंने आपको ये चीज़ यहाँ पे बता दिया। याद रखेंगे कि ग्रह इस, इस फार्मूला में क्या है कि आपको अगर सतह का द्रव्यमान मालूम है, सतह का त्रिज्या मालूम है, तो ये जी तो कभी बदलने वाला है नहीं, बट ये जी आपका पृथ्वी तक ही रहेगा। पृथ्वी के बाहर इसका मान क्या होता है? परिवर्तित होते रहता है, गुरुत्व त्वरण में परिवर्तन हो, होते रहता है। तो ये आपका पृथ्वी तक ही सीमित रह जाता है, जबकि ये सारे चीज के लिए रह जाता है। जब आप इतना समझ लेते हो तब आपके माइंड में दिम-, अ, एक क्वेश्चन और आ सकता है कि सर पलायन वेग का यूनिट क्या होता है। तो जब हम लोग पलायन वेग की यूनिट की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं पलायन वेग का यूनिट होता है किलोमीटर पर सेकेंड। क्या होता है? किलोमीटर पर सेकेंड। ध्यान देंगे दोस्तों, पृथ्वी से किसी वस्तु का जो पलायन वेग होता है, जब आप यहाँ पे मैंने बोला कि आप इसका 9.8 न्यूटन लेंगे और पृथ्वी की त्रिज्या 6400 किलोमीटर लेंगे, और जब दोनों का गुना करके आप उसका रूट निकालेंगे, वर्ग निकालेंगे, तो आपको पृथ्वी से वस्तु का पलायन वेग निकल जाएगा। ऐसे आपको याद भी होगा कितना होता है, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। किससे? पृथ्वी से। पृथ्वी से कितना होता है? 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि किसी वस्तु का चंद्रमा से कितना होगा पलायन वेग। फार्मूला आपका ये वाला पुट करना है, टू जी एम बटा आर. जी का वैल्यू तो सेम रहेगा हर जगह पे, six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square per K G square.
आर आपको चंद्रमा की त्रिज्या दी हुई रहेगी और जब आप सारे चीज़ को कैलकुलेट करेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा कि चंद्रमा पे जो वस्तु का पलायन वेग होता है वो लगभग 2.4 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। कितना होता है? 2.4 किलोमीटर पर सेकेंड। दोस्तों एक चीज़ और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है, मैंने आपको पूरे डेरिवेशन में, इस पूरे कंसेप्ट में कहीं भी वस्तु के द्रव्यमान का जिक्र नहीं किया। जब भी जिक्र किया तो सतह के द्रव्यमान का जिक्र किया। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आपसे बार-बार पूछा जाता है कि पलायन वेग वस्तु के द्रव्यमान पे निर्भर करती है या नहीं करती है। तब आपका आंसर होगा कि वस्तु का पलायन वेग वस्तु के द्रव्यमान से स्वतंत्र होता है, निर्भर नहीं होता, उस पे वस्तु के द्रव्यमान पे निर्भर नहीं करता। तो किस पे निर्भर करता? तो ये निर्भर करता है वस्तु के त्रिज्या पे। किस पे निर्भर करता है? वस्तु के त्रिज्या पे। मैंने दोनों जगह पे वस्तु का त्रिज्या लिखा है और साथ ही साथ सतह, सॉरी वस्तु नहीं, सतह की त्रिज्या पे, और मैंने यहाँ पे सतह का द्रव्यमान भी लिखा है। तो इस चीज़ को आपको अपने माइंड में रखना है कि किसी भी वस्तु का पलायन वेग उसके द्रव्यमान से स्वतंत्र होता है और वो निर्भर किस पे करता है? तो सतह के द्रव्यमान पे निर्भर करता है और सतह के त्रिज्या पे निर्भर करता है। दोस्तों एक क्वेश्चन और आपको इस पे पूछा जाता है, जैसे कि मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई, इन सारी चीज़ों को बसाने के बाद कभी-कभी आपसे ये भी पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किस ग्रह पे, निम्नलिखित में से किस ग्रह पे पलायन वेग मैक्सिमम होता है, ज्यादा होता है। तो आप वहां पे कैलकुलेट करना शुरू कर देंगे क्या? नहीं। जब आपसे पूछा जाए कि किस ग्रह पे मैक्सिमम Escape velocity होती है, ध्यान देंगे किस ग्रह पे मैक्सिमम Escape velocity होती है, मैक्सिमम का मतलब हुआ अधिकतम, तो आप बृहस्पति का नाम लेंगे। किसका नाम लेंगे? बृहस्पति का। और आपसे यह पूछा जाए कि किस ग्रह पे Escape velocity न्यूनतम होता है या किस ग्रह का Escape velocity न्यूनतम होता है, तो ध्यान देंगे बहुत सारे बच्चे यहां भी कंफ्यूज हो जाएंगे। अच्छा ग्रह पूछ रहा है, चंद्रमा देखे ना इसे, चंद्रमा पे मार दिए, क्योंकि मैंने तो आपको बता दिया है कि 2.4 किलोमीटर। तो याद रखेंगे चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है, चंद्रमा ग्रह नहीं है, और वो भी पृथ्वी का इकलौता प्राकृतिक उपग्रह है चंद्रमा। तो जब आपसे पूछे कि किस ग्रह का, ग्रह का न्यूनतम होगा, किस ग्रह का न्यूनतम पलायन वेग होगा, तो कौन से ग्रह होगा, मतलब मिनिमम Escape velocity आपसे जब पूछा है तो किस ग्रह का होगा, तो आपका आंसर होगा यहाँ पे कि जो बुध ग्रह है उसकी जो वहां से जो किसी वस्तु को फेंकने की पलायन वेग होती है वो क्या होती है, कम होती है। आप कहोगे कि सर कितना कम होता है और कितना ज़्यादा होता है, तो सिंपल बात याद रखेंगे, बृहस्पति पे जो एस-, आपका Escape velocity होता है वो 59.5 किलोमीटर पर सेकेंड होता है, और बुध पे जो आपका Escape velocity होता है वो होता है 4.3 किलोमीटर पर सेकेंड।
दोस्तों, Escape velocity में बस इतना बात आपको किसी भी एग्जाम में इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन को बनाने के लिए काफ़ी है। अगर आप इसको अच्छे से समझ लेते हैं तो 100% आपको सारे क्वेश्चंस बनेंगे। और वो क्वेश्चन किस टाइप से होंगे, आइए देखते हैं उस क्वेश्चन का प्रकार कैसा होगा, वो किस तरह से पूछे जाते हैं। आइए दोस्तों, जब इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन की बात करते हैं तो क्वेश्चन आपको किस तरह से पूछा जाता है। पहला क्वेश्चन आप देखिएगा कि किसी रॉकेट को अंतरिक्ष में पूछा है कि जाने के लिए न्यूनतम वेग है। कोई भी रॉकेट है उसको स्पेस में जाना, अंतरिक्ष में जाना है, तो उसके लिए वो किस वेग से जाए कि वो सतह को छोड़ दे, फिर रिटर्न ना हो जाए। अंतरिक्ष में जाएगा तो फिर रिटर्न आएगा नहीं, उसको उसी वेग से जाना होगा ताकि वो रिटर्न ना आए। तो उस वेग को हम लोग पलायन वेग कहते हैं ना, न्यूनतम वेग को, जिसके तहत कोई भी वस्तु क्या करता है कि आप पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल को तोड़ देता है। और एक चीज़ और याद रखेंगे, रॉकेट लॉन्च होगा तो कहाँ से होगा? पृथ्वी की सतह से होगा। तो सिंपल आप याद रखेंगे कि पृथ्वी के सतह से किसी भी वस्तु का जो न्यूनतम वेग होता है, न्यूनतम पलायन वेग होता है, वो कितना होता है? तो आप, आप <clears throat> simple way में कहेंगे, अच्छा यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं दिया मैंने, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, ये आपका डी नंबर ऑप्शन होगा, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। दूसरा क्वेश्चन है आपके पास कि उस न्यूनतम वेग को क्या कहते हैं जिससे अगर किसी वस्तु को ऊपर फेंका जाए तो वस्तु गुरुत्वाकर्षण बल को तोड़ देती है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, कह रहे कि उस न्यूनतम वेग को क्या कहते हैं जिससे अगर किसी वस्तु को ऊपर फेंका जाए तो वस्तु गुरुत्वाकर्षण बल को तोड़ देती है। मैंने अभी जस्ट आपको बताया है कि उस बल को हम लोग क्या कहते हैं, पलायन वेग कहते हैं। सॉरी, उस वेग को हम लोग क्या कहते हैं, पलायन वेग कहते हैं, जिसके थ्रू वस्तु क्या करता है आपका कि गुरुत्वाकर्षण बल को तोड़ देता है। आइए दोस्तों कुछ और क्वेश्चन इस पे देखते हैं। नेक्स्ट जो हम लोग का तीसरा नंबर क्वेश्चन है वो क्या है कि चंद्रमा पर किसी वस्तु का पलायन वेग है। तो देखिए ये आपसे इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, या आपको वहां पे चंद्रमा का द्रव्यमान दिया होगा, त्रिज्या दिया होगा, फिर आपसे न्यूमेरिकल टाइप में भी पलायन वेग निकालने के लिए आपसे पूछ सकता है। तो फार्मूला याद रखेंगे कि क्या होता है, root under two G M बटा आर, जी का तो वैल्यू हर जगह पे होगा। ऐसे मैंने आपको बताया अभी क्या कि जो आपका चंद्रमा से किसी वस्तु का पलायन वेग होता है वो होता है 2.4 किलोमीटर पर सेकेंड। तो आपका इस क्वेश्चन के लिए आंसर क्या होगा, 2.4 किलोमीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा है कि निम्नलिखित में से किसमें पलायन वेग न्यूनतम होता है, ध्यान दीजिएगा, आपको मैंने बताया कि पलायन वेग महत्तम भी होता है और न्यूनतम भी होता है। तो महत्तम किस ग्रह पे होता है, सबसे ज्यादा किस ग्रह की पलायन वेग है? तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि सबसे ज्यादा बृहस्पति की है पलायन वेग। और कितना पलायन वेग है बृहस्पति का, तो 59.5 किलोमीटर पर सेकेंड। मैंने आपको बताया इस चीज को।
अगर किसी को इस तरह से नहीं याद रहे, अगर किसी को जुपिटर याद रखता है तो ये जुपिटर भी आप याद रख सकते हो, जुपिटर का मतलब बृहस्पति ही होता है। तो 59.5 किलोमीटर पर सेकेंड ये महत्तम है, और किसका? बृहस्पति का, जुपिटर का। और सबसे कम किसका है? तो सबसे कम मरकरी का है, बुध का है, ठीक है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा है कि निम्नलिखित में से किसमें पलायन वेग न्यूनतम होता है? तो चंद्रमा, तो यहाँ पे आपका ये तो उपग्रह है अगर आप देखो तो। नेक्स्ट है पृथ्वी, मंगल और बुध। तो इस यहाँ पे चूंकि ग्रह और उपग्रह ये चीज क्लियर नहीं किया है, आपसे सीधे पूछा है कि किसमें पलायन वेग न्यूनतम होता है, तो आप यहाँ पे चंद्रमा 2.4 किलोमीटर पर सेकेंड, पृथ्वी आपको पता है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड अभी जस्ट बताएं, और मंगल आपको मंगल, मंगल का निकालना पड़ेगा। बुध आपको पता है कि बुध का सबसे कम होता है, that means क्या कि बुध का कम होता है तो कितना होता है, तो 4.3 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। इन सब में आपका सबसे कम कौन सा है? चंद्रमा है। मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा, निम्नलिखित में से किसमें पलायन वेग न्यूनतम होता है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग चंद्रमा। अगर यही क्वेश्चन रहता कि निम्नलिखित ग्रह में से किसमें पलायन वेग न्यूनतम होता है, तब आपका आंसर बुध हो जाता। लेकिन क्वेश्चन में ग्रह मेंटेन करना जरूरी होगा, क्योंकि यहाँ पे उपग्रह आपको पता है कि इसकी न्यूनतम वेग तो कम है, यहाँ पे पलायन वेग क्या है, बहुत कम है। दूसरा कि निम्नलिखित, निम्नलिखित में से किसमें वस्तु का पलायन वेग निर्भर नहीं करता है। अब इसमें से कौन से हैं जो वस्तु के, जिस पे वस्तु का पलायन वेग निर्भर नहीं करता? आपको मैंने बताया इसी सेशन में कि वस्तु का पलायन वेग वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, बात बाकी के वो सतह के द्रव्यमान पर, सतह की त्रिज्या पर निर्भर करता है। सतह बोले तो ग्रह या उपग्रह। तो आपका यहाँ पे है कि निम्नलिखित में से किसमें वस्तु का पलायन वेग निर्भर नहीं करता, किस पे निर्भर नहीं करता, तो वस्तु के द्रव्यमान पे निर्भर नहीं करता। आपके इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा ए, ग्रह की त्रिज्या ऑब्वियसली इस पे निर्भर करेगा, ग्रह का द्रव्यमान इस पे भी निर्भर करेगा। उम्मीद करते हैं यहाँ तक कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चैनल सब्सक्राइब करने से आपको कुछ नहीं होगा, बेल आइकन दबाना होगा ताकि इस तरह के एग्जाम रिलेवेंट वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसका भरपूर फायदा उठा पाएं। मिलते हैं दोस्तों हम लोग फिर अगले सेशन में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अलविदा।